दीपावली 2021 पर दो गाड़ियों ने मार्केट में मचा दिया है धमाल। फर्स्ट है मारुति इंडिया लिमिटेड की सबसे सस्ती गाड़ी जो बिल्कुल टॉप टेन में नंबर वन पर आ गई है। और नेक्स्ट है आपकी टाटा मोटर्स की बिल्कुल न्यू एंट्री जिसने आते ही मार्केट में धमाल मचाया और टॉप टेन की गाड़ियों में बहुत सी गाड़ियों को बाहर करके टॉप टेन की लिस्ट में आ चुकी है। तो कौन सी है दोनों गाड़ियाँ, क्या है इनके सेल्स फिगर? तो अक्टूबर 2021 की सेल्स रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, तो आपके साथ शेयर करते हैं बेस्ट इन्फॉर्मेशन। आप भी चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और देखिए अपनी मनपसंद गाड़ियों के रिव्यू कमेंट्स करके instagram पर फॉलो करने के बाद। जो अक्टूबर 2021 की बेस्ट सेलिंग गाड़ियां हैं उस पर एक तरफा दबदबा दिखाते हुए देश की सबसे ज़्यादा सस्ती गाड़ी ऑल्टो ने नंबर वन का खिताब अपने नाम कर लिया है और अपनी ही गाड़ी सुजुकी की यानी स्विफ्ट, हुंडई की Creta, Wagon R, Swift Dzire, Kia Seltos आदि गाड़ियों को पीछे धकेलते हुए नंबर वन पर काबिज हो चुकी है। और इसके बाद में जो काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है, यहाँ पर बिल्कुल ऑल न्यू एंट्री हुई है tata punch की। जी हाँ, काफ़ी समय आप जानते हैं, काफ़ी कम समय हुआ इस गाड़ी को लॉन्च हुए, लेकिन लॉन्च होते ही ये गाड़ी टॉप टेन में शामिल हुई है। तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आप टाटा ग्रुप का भी यहाँ पर मान सकते हैं। और अगर बात करें ऑल्टो के बारे में, तो ऑल्टो ने अक्टूबर में सत्रह हज़ार तीन सौ नवासी सेलिंग्स की है, जो काफ़ी शानदार है। और दोस्तों इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करें तो ऑल्टो आप जानते ही हैं 800 सीसी के अंदर आती है, थ्री सिलेंडर गाड़ी है, 48 पीएस की पावर देती है, 69 एनएम का टॉर्क देती है। और इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है इसका सीएनजी के अंदर आना, जहां पर ये 31 का माइलेज देती है। नॉर्मल पेट्रोल टैंक की बात करें तो 35 लीटर का आता है। प्राइस की अगर बात करें तो काफ़ी कम प्राइस में ऑन रोड आ जाती है और इसकी कीमत स्टार्ट हो जाती है केवल तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये से। तो बिल्कुल मिड बजट वाला ये लो बजट कस्टमर जाता है ऑल्टो की तरफ से, इसका एक मेन कारण ये भी है। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं आपके साथ में tata punch के बारे में, जिसने काफ़ी धमाल मचा दिया है मार्केट में। और बिल्कुल आप इस गाड़ी को टाटा का तगड़ा पंच भी कह सकते हैं, क्योंकि लॉन्च होते ही, जी हाँ, फर्स्ट मंथ में ही इस गाड़ी ने टॉप टेन में एंट्री कर दी है। और काफ़ी कम समय में tata punch आठ हज़ार चार सौ तिरपन यूनिट की सेल के साथ टॉप टेन सेलिंग गाड़ियों की लिस्ट में दसवें नंबर पर आ चुकी है। तो आगे निश्चित रूप से इस गाड़ी की अच्छी खासी ग्रोथ होने वाली है, जैसा कि हम इसके बारे में फ्यूचर प्रोजेक्शन कर सकते हैं दोस्तों। और इसके बाद में नेक्स्ट आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर देते हैं।
टाटा की शानदार गाड़ी की कीमत स्टार्टिंग में यानी एक्स शोरूम रखी गई है 5.49 लाख रुपए, जो टॉप वेरिएंट में जाती है 8.49 लाख रुपए तक। और दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि गाड़ी फाइव स्टार रेटिंग के साथ में यानी सेफ्टी क्रैश टेस्ट में एनकैप द्वारा अच्छी खासी रेटिंग लिए हुए है और इसका डिज़ाइन बिल्कुल सफारी आप कह सकते हैं हैरियर से प्रेरित है और इसकी बुकिंग तो आप जानते ही हैं चालू हो ही चुकी है। वेरिएंट्स वाइज अगर प्राइस की बात करें तो इसमें चार वेरिएंट्स अवेलेबल हैं। फर्स्ट है प्योर, सेकंड है एडवेंचर, थर्ड है एकोम्प्लाइज और थर्ड आता है इसका क्रिएटिव। तो इसमें प्योर वेज वेरिएंट है जिसमें क्रिएटिव इसका टॉप वेरिएंट्स होने वाला है। और दोस्तों यहाँ पर एडवेंचर वेरिएंट की एक्स शोरूम कीमत स्टार्ट होती है 6.39 लाख से, जबकि बेस वेरिएंट आता है प्योर जिसकी 5.49 लाख से प्राइस होती है। और सबसे बड़ी बात है कि इसे कस्टमाइजेशन पैक के साथ में पेश किया गया है, जिसे आप अपनी इच्छा के अनुसार कस्टमाइज भी कर सकते हैं। सेवन कलर ऑप्शंस आते हैं जैसे कि Arcus white, atomic orange, Daytona grey, meteor bronze, calypso red, tropical mist और टोर्नेडो ब्लू शामिल किए गए हैं। और इसके अलावा दोस्तों इस गाड़ी को जैसा आप जानते हैं डिज़ाइन किया गया है टाटा के यूके इटली में स्थित टाटा मोटर्स के डिज़ाइन टीम द्वारा, तो काफ़ी शानदार गाड़ी अवेलेबल होती है। वैसे आप इन दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी परचेज कर चुके हैं या परचेज करना चाहते हैं कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। और आप जब भी कोई गाड़ी परचेज करने जाएंगे किन मेन पॉइंट्स पर आप ध्यान हमेशा रखना चाहेंगे ये भी लिख सकते हैं। और दोस्तों अगर आप करंटली रन करते हैं किसी भी ब्रांड्स की कोई सी भी गाड़ी और उसके बारे में चैनल के साथ इन्फॉर्मेशन साझा करना चाहते हैं तो हमारे instagram पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ताकि आपकी जो भी इन्फॉर्मेशन है सभी सब्सक्राइबर के साथ शेयर की जा सके। मिलेंगे इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।